Welcome dear friends, in this video we will discuss daily current affairs MCQs of 1st February 2024. So let's start. Question is, which country was involved in swapping 400 POWs with Russia on 31st January 2024? The correct option here is option C, Ukraine. आपको याद होगा कि पिछले हफ्ते रशिया ने यूक्रेन को एक्यूज़ किया था कि इनका एक मिलिट्री कार्गो प्लेन जो कि पैंसठ यूक्रेनियन पीओडब्ल्यूज़ को लेके जा रहा था, तो यूक्रेन ने उस प्लेन को मार गिराया है। इसके बाद लग नहीं रहा था कि इस तरह के पीओडब्ल्यूज़ जो है वो स्वैप होंगे, लेकिन थर्टी फर्स्ट जनवरी को ये एक मेजर डेवलपमेंट सामने आई है और इसमें जो तकरीबन 195 पीओडब्ल्यूज़ थे वो रशिया के थे और तकरीबन 207 पीओडब्ल्यूज़ जो थे तो वो यूक्रेन के थे। European Union countries on first February 2024 have agreed on an additional 50 billion euro or 54 billion dollar aid package for. The correct option here is option B, Ukraine. European Union ने इससे पहले भी कोशिश की थी इस एड पैकेज को अप्रूव करने के लिए, लेकिन इनका एक मेंबर यानी हंगरी ने इनकार किया था और उसने वीटो किया था इस एड पैकेज को। लेकिन इस दफ़ा हंगरी जो है वो एग्री हो गया है यूरोपियन यूनियन से और ये एड पैकेज जो है ये अप्रूव हो गया है। As per European Union law इस तरह का कोई एड पैकेज या कोई लॉ पास करनी हो तो यूरोपियन यूनियन के जितने भी कंट्रीज़ हैं 27, उन सारों ने उसको वोट करना होगा उसकी फेवर में। अगर एक भी कंट्री उसमें वीटो कर देते तो वो लॉ पास नहीं हो सकती। इसी वजह से काफ़ी टाइम लगा इस पैकेज को अप्रूव करने में। इसके अलावा यूएस भी कोशिश कर रहा है कि वो भी यूक्रेन के लिए इस तरह का एक पैकेज अप्रूव कर दे 61 बिलियन डॉलर का, लेकिन अभी तक वो यूएस कांग्रेस में स्टॉल है। The reason being कि कुछ रिपब्लिकन लॉ मेकर्स है वो इस वक्त इसकी अपोजिशन में है। What is the name of the mosque demolished in New Delhi, India on 30th January 2024? The correct option here is option B, Akhunji. As per the authorities, ये मॉस्क इसलिए डिमोलिश किया गया है because they are removing illegal structures from forest reserve. इसके अलावा जो मस्जिद का केयर टेकर है उसके मुताबिक ये कोई 600 साल पुरानी मस्जिद थी और जब इसको डिमोलिश किया जा रहा था तो उसी वक्त उसमें कोई 22 के करीब स्टूडेंट एनरोल्ड थे जो कि इस्लामिक टीचिंग्स हासिल कर रहे थे। What was Shell's reported profit in 2023? The correct option here is option C, 28 billion dollars. Shell ने जो अपना प्रॉफिट 2023 के लिए डिक्लेयर किया है तो इसके मुताबिक ये 28 बिलियन डॉलर है, लेकिन इसके अगर उससे पहले वाले माली साल के दरमियान इसका प्रॉफिट देखा जाए तो इसमें कोई 30% की कमी हुई है। Hindu worshippers have begun praying inside a 17th century mosque, Gyanvapi Mosque in the Indian city of. The correct option here is option C, Varanasi. Varanasi basically एक इंडियन सिटी है।
इंडियन स्टेट उत्तर प्रदेश में और ये Indian prime minister Narendra Modi की कंस्टिट्यूएंसी भी है। 31 जनवरी 2024 को यूपी के कोर्ट ने ये रूल किया है कि ये जो सेवनटीन सेंचुरी मास्क है जिसका नाम है ज्ञानवापी मास्क, इसमें हिंदुओं को इजाज़त दी गई है कि वो इसमें प्रे कर सकते हैं और अथॉरिटीज़ को ये हुक्म दिया गया है कि एक हफ्ते के अंदर अंदर इनके लिए इसका इंतज़ाम किया जाए और जो बेसमेंट है वहाँ पर हिंदूज़ को इजाज़त दी गई है कि वो वहाँ पर प्रे कर सकते हैं और जिस जगह पे वो प्रे करेंगे उसको नाम दिया गया है व्यास का तहखाना। What did the Pakistan Security Forces accomplish on 31st January 2024 in Mach and other areas of Kachi district? The correct option here is option C, clearance operation. 29 January 2024 को बलोच लिबरेशन आर्मी, जो कि बीएलए के नाम से मशहूर है, इन्होंने पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस पे हमला किया था जो कि स्टेशन थे कच्ची डिस्ट्रिक्ट के कुछ एरियाज़ में और मच में। ये हमला कोई दो तीन दिन तक जारी रहा। इसी बीच क्वेटा सक्कर हाईवे जो था वो भी बंद रहा। अभी फर्स्ट फरवरी 2024 को पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने ये अनाउंस किया है कि उन्होंने अपना क्लियरेंस ऑपरेशन जो है वो कंप्लीट किया है और इलाके को इन्होंने साफ़ किया है और हालात दोबारा से नॉर्मल हो गए हैं। इस ऑपरेशन के ख़ात्मे पे दो सिविलियंस और चार सिक्योरिटी पर्सनल की मौत हुई है, जबकि दूसरी तरफ जो बलोच लिबरेशन आर्मी है उनको ज़्यादा नुकसान हुआ है, उनके कोई बारह तेरह के करीब बंदे जो है वो इसमें मर गए हैं। Who has been appointed as the President and Chief Executive Officer Designate of Engro Corporation Limited ECL? The correct option here is option A, Ahsan Zafar Sayyid. Thank you for watching this video. Stay blessed.